दोस्तो एमेजोन कंपणी आज 1.6 ट्रिलियन डॉलर की कंपणी बन चुकी है आज आप एमेजोन से समान खरी सकते हैं लेकिन क्या आपको पता है एमेजोन पहले बुक्स बेचा करता था 1995 में इन्होंने अपनी वेबसाइट लॉंच करी थी और दिसंबर 1996 तक इनके पास 1.8 लाग कस्टमर बेस बन चुका था 1997 तक आते आते इनका रेविन्यू 147 मिलियन डॉलर हो गया था 1998 में एमेजोन एक पब्ली कंपनी बन गई और 1999 तक एमेजोन का रेविन्यू 600 मिलियन डॉलर तक पहुँच गया ये सच्टे दाम पर किताबे बेचा करते थे और मिलियन सौ बॉकस इनके स्टोर पर एविलिबल थी अच्छी बॉकस के कारण ज़ादा कस्टमर इसे यूस करने लगे अच्छी अच्छी किताबे इस वेबसाइट में डालते इससे Amazon को profit होता और Amazon अपना सारा पैसा इसकी website को सुधारने में खर्च कर देता 1998 में Amazon ने इसमें वीडियो गेम्स और म्यूजिक बेचना भी स्टार्ट कर दिया साल 1999 में Time Magazine के person of the year कहला है जैब बेजोस जैसे जैसे Amazon में customer जुनने लगे वैसे ही Amazon को storage ही कमी पड़ गई तो यहाँ पर जन्म होता है AWS का Amazon Web Services 40% profitability इसी services से आती है Amazon को दुनिया की top company जैसे Netflix, Pinterest, LinkedIn, Facebook ये इसी Amazon Web Services का इस्तमाल करती है 2007 में पहला Kindle launch किया गया जिसे हम book e-reader भी कहते हैं जैब बेजोस ने फैसल है कि e-reader एक zero profitable device रहेगा यानि जितना खर्चा इस tablet को बनाने में आता है उतने में ही इसे बेचा जाएगा लेकिन इसके पीछे एक reason था इंडल में आप उसी book को पर सकोगे जिसे आप Amazon book store से खरीदोगे तो indirectly Amazon इससे पैसा कमाएगा ही